हेलो फ्रेंड्स, एक बार फिर आपका बहुत स्वागत है। दोस्तों, इस समय रुहेलखंड यूनिवर्सिटी से एफिलेटेड कॉलेजेस में पीजी कोर्सेज में एडमिशन को लेकर दो बड़ी अपडेट आ रही है। अगर आप भी रुहेलखंड यूनिवर्सिटी से एफिलेटेड कॉलेजेस में पीजी कोर्सेज में एडमिशन लेना चाहते हैं तो आज की वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है। आप वीडियो में तक बने रहिएगा। अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लीजिए। तो चलिए दोस्तों, आज की सबसे पहली अपडेट आपको दिखा देते हैं। आप देख सकते होंगे पीजी मतलब परास्नातक कोर्सेज में अब तक चौदह हज़ार जो रजिस्ट्रेशन है वो केवल हो पाए हैं, जो कि काफ़ी ज़्यादा कम है। एमए समाजशास्त्र और एमएससी में सबसे अधिक जंतु विज्ञान में एक हज़ार रजिस्ट्रेशन हो चुके हैं। इसके साथ ही हम बात कर लेंगे यहाँ पर लास्ट डेट वगैरह के बारे में। अगर बात करें एमकॉम के बारे में तो अब तक केवल एक हज़ार चार सौ पचपन रजिस्ट्रेशन ही हो पाए। महात्मा ज्योतिबा फुले रुहेलखंड विश्वविद्यालय कैंपस और, और यूनिवर्सिटी से एफिलेटेड कॉलेजेस में परास्नातक में प्रवेश के लिए पंजीकरण को सिर्फ पाँच दिन शेष रह गए हैं। आप ध्यान दीजिएगा, यहाँ पर केवल पाँच दिन शेष रह गए हैं। जो भी स्टूडेंट्स पीजी कोर्सेज में एडमिशन लेना चाहते हैं, फटाफट रुहेलखंड यूनिवर्सिटी की वेबसाइट पर अपना रजिस्ट्रेशन फॉर्म फिल करके उस कॉलेज में जाकर कांटेक्ट कर लें जिस कॉलेज में आपको एडमिशन लेना है। ये चीज़ मैं आपको दस से पंद्रह बार बता चुका हूँ, बट फिर भी कुछ स्टूडेंट्स है व्हाट्सएप पर यहाँ पर मैसेज करते हैं, कुछ स्टूडेंट्स वीडियो के नीचे कमेंट मारते हैं, लेकिन जो चीज़ समझा रहा हूँ, बता रहा हूँ, वो सुनते नहीं। मत सुनिए, मेरा कुछ नहीं जाएगा, ठीक है। प्रवेश पंजीकरण 10 अक्टूबर से शुरू हुए थे और अंतिम तिथि जो है वो यहाँ पर इकतीस अक्टूबर रखी गई है। फॉर्म को फिल करने के बाद आपको कॉलेज में ले जाकर उसे सबमिट करना है, लेकिन कुछ कॉलेजेस में आपको सबमिट नहीं करना होता है। कौन से कॉलेजेस में फॉर्म सबमिट नहीं होगा ये तो आपको कॉलेज जाकर ही पता चलेगा, और उन कॉलेजेस में ऑनलाइन फॉर्म फिल किए जाते हैं। बाकी अधिक जानकारी के लिए आप अपने कॉलेज से कॉन्टैक्ट कर सकते हैं जिसमें भी आपको एडमिशन लेना। अब तक टोटल चौदह हज़ार रजिस्ट्रेशन हो चुके हैं। एमए पाठ्यक्रम में सबसे अधिक प्रवेश समाजशास्त्र में सत्रह सौ से अधिक रजिस्ट्रेशन हुए। इसके अलावा बात करें एमएससी पाठ्यक्रम में तो सबसे अधिक जो रजिस्ट्रेशन है वो जूलॉजी यानी कि जंतु विज्ञान में एक हज़ार रजिस्ट्रेशन हो चुके हैं। कई पाठ्यक्रम ऐसे हैं जिनमें ना के बराबर पंजीकरण हुए हैं। अभी भी काफ़ी संख्या में छात्र जो है वो पंजीकरण के लिए रह गए। महाविद्यालयों को निर्धारित डेट में पंजीकृत छात्रों की जो प्रवेश है वो मेरिट के आधार पर लेने होंगे। सबसे अधिक जो प्रवेश है वो बरेली कॉलेज में होते हैं और यहाँ मेरिट के आधार पर प्रवेश में समय लगता है। दूसरी तरफ अभी भी स्नातक में पंजीकरण कराने वाले हजारों छात्रों को जो प्रवेश हैं वो रहने शेष रह गए, करने रहने के लिए अभी शेष हैं। बाकी महाविद्यालय अभी भी प्रवेश पंजीकरण खुलने के इंतज़ार में। कई छात्र जो हैं वो निजी महाविद्यालयों में सीट लॉक कर दी गई थी, लेकिन उन्होंने दूसरे कॉलेज में एडमिशन ले लिया। उनकी भी समस्या का अभी तक जो समाधान है वो नहीं हो पाया। और इसी के साथ बरेली कॉलेज से भी एक लेटेस्ट अपडेट आ रही है। अब देख दीजिएगा यहाँ पर बरेली कॉलेज में एम कॉम और एम ए में जो सीटें हैं वो खाली रह सकती हैं अगर यूनिवर्सिटी ने यहाँ पर एडमिशन रजिस्ट्रेशन की डेट नहीं बढ़ाई तब। अब तक बात करें तो दोनों कोर्सेज में 480 सीटें हैं, जिसमें केवल 300 एडमिशन के लिए जो फॉर्म है वो अभी तक फिल किए गए हैं बरेली कॉलेज में। यहाँ पर इस बार रुहेलखंड विश्वविद्यालय की रजिस्ट्रेशन प्रक्रिया जो है वो काफ़ी ज़्यादा जटिल रही है। स्टूडेंट्स लगातार कमेंट्स कर रहे हैं कि उन्हें प्रॉब्लम हो रही है, कहीं ना कहीं काफ़ी बड़ी संख्या में प्रॉब्लम स्टूडेंट्स को हो रही है रजिस्ट्रेशन करने में। कई बार स्टूडेंट्स के सामने कोर्स नहीं आ रहा है, कभी सब्जेक्ट नहीं आ रहा है, कई सारी प्रॉब्लम्स आ रही हैं इस तरह की कि जब वो वहाँ पर कोर्स को सिलेक्ट कर रहे हैं, जिस कोर्स के लिए आवेदन करना है एडमिशन के लिए, वो कोर्स ऑनलाइन फॉर्म में शो नहीं हो पा रहा है, जिस वजह से ये जो प्रॉब्लम है वो लगातार देखने के लिए मिल रही है और जो रजिस्ट्रेशन है ये भी काफ़ी ज़्यादा कम हुए। पाँच नवंबर तक मेरिट जारी होगी। बरेली कॉलेज प्रशासन आवेदनों की लगातार जांच भी कर रहा है ताकि समय से कार्य को पूरा हो जाए। प्रवेश समिति जो है वो पाँच नवंबर तक स्नातक में दाखिले के लिए मेरिट लिस्ट जारी करेगी। यहाँ पर स्नातक की जगह परास्नातक होगा, ठीक है, परास्नातक होगा क्योंकि स्नातक के एडमिशन हो चुके हैं। इसके बाद दस नवंबर तक काउंसलिंग की जो प्रक्रिया है वो पूरी पूरी की कर ली जाएगी। बाकी यहाँ पर बरेली कॉलेज के प्रवेश नियंत्रक जी का कहना है कि एम कॉम, एम ए अर्थशास्त्र में आवेदन कम मिले हैं, दाखिले के लिए मेरिट लिस्ट पाँच नवंबर तक जारी कर दी जाएगी। इसकी तैयारियाँ चल रही हैं। इसी के साथ अगर आप भी बरेली कॉलेज या किसी भी कॉलेज में एडमिशन लेना चाहते हैं तो जैसे कि अभी मैंने आपको बताया था वीडियो के स्टार्टिंग में, आपको सबसे पहले यूनिवर्सिटी की वेबसाइट पर रजिस्ट्रेशन करना है। उसके बाद अगर आपको बरेली कॉलेज में एडमिशन लेना है तो बरेली कॉलेज की वेबसाइट पर ऑनलाइन दोबारा से एक फॉर्म फिल करना होगा और फॉर्म आपको कोई भी कहीं पर भी जमा नहीं करना। लेकिन अगर आप किसी दूसरे कॉलेज में एडमिशन लेना चाहते हैं तो यूनिवर्सिटी की वेबसाइट पर आपने जो रजिस्ट्रेशन फॉर्म फिल किया है उस फॉर्म को लेकर आप उस कॉलेज में कांटेक्ट कर लीजिए जिस कॉलेज में आपको एडमिशन लेना है। बाकी अधिक जानकारी आपको कॉलेज से ही मिल पाएगी। आज की इस वीडियो में बस इतना ही। अब हम मिलते हैं एक नई वीडियो में एक नई इन्फॉर्मेशन के साथ। Thank you so much for watching this.